इसको भी लगाओ इसको भी लगाओ यहां पे लगाओ कि यहां लगाओ अब तो और गीरूंगा मैं ओके स्टुडेंट्स लास्ट टाइम क्या चल रहा था हमारा ग्रेविटेशनल फिल्ड है ना ग्रेविटेशनल फिल्ड ड्यू टू पॉइंट मास किया था हमने इसको क्लोश करो बिटा मल्टिपल हो गया था ठीक है तो उसके एक्जामपल्स भी हम लोग ने देख लिए था आपने किया कुछ घर पे बन रहे थे प्रॉब्लम्स इमानदारी से डाउट है हाँ दो डाउट दो अगर किसी एक पास डाउट है तो दे सकते हैं दो बुख दो एक्जामपल है तेन पॉइंट टू यह तेन पॉइंट टू ना इस वन इधर आओ कौन साथ 10.30 बोल रही है ओके चलो देखें बैटा कुछ एक्जामपल नंबर 10.30 पेज नंबर 452 ठीक है क्या कह रहा है एक्जामपल पॉर 10.30 यह कह रहा है बच्चे की figure so the system of point masses placed on x-axis find the net gravitational field at the origin यह x-axis बना लिया हमने बच्चे यह आपका क्या है origin है इस origin से 1 meter, 2 meter, 3 meter, 4 meter, 5 meter ऐसे करके infinity तक हमने क्या किया है ऐसे points बनाए है ओके उन हर एक points पर हमने क्या किया है एक-एक mass रग दिये है capital M, capital M, capital M and shown lla mean won चल का and很好 और मुझे क्या करना है यहाँ पर filled निकालना है क्या निकालना है, Vil declare Fild निकालना है इनी E निकालना है अच्चे से समझ में आ रहे है तो आपको अच्छे से समझ में आ रहे है बच्चा की हर एक mass रखी वजह से यहँ पर filled होगा इसके वज़े से field होगा अच्छा ये कितना है बटा तो 1 meter ये कितना है बटा तो 2 meter ये कितना है बटा 3 meter अच्छे से समझा तो मुझे ये बताओ बच्छे कि इसके कारण यहाँ पर field का direction क्या होगा left की right left की right left इस तरफ न अंदे हो क्या तुम लो ये attract करेगा न क्या बोला है मैंने जहाँ field निकालना है plus 1 kg रखेंगे 1 kg को क्या करेगा ये mass को क्या करेगा यहाँ repulsive होता है left कैसे जाएगा ऐसी बाते करते हो तुम लो तो क्या होगा इस तरफ field होगा इसके कारण मालो मैंने बोला है इसके कारण किदे होगा इसके सब के कारण right ही होगा सब अपनी और attract करेगा है ना सब अपनी और attract करेगा तो बताओ even कितना होगा बिटा जी capital M upon 1 का square दूसरे बाले के कारण कितना होगा 2 का square तीसरे के कारण 3 का square and so on समझ गए बोलो तो इस तरीके से बहुत सारे सारे पार्टिकल्स के कारण क्या होगा फिल्ड बनेंगे तो total field क्या होगा बिटा सब क्या हो जाएंगे सब एक ही direction में है सीधा सीधा add कर लेंगे तो क्या common आया बटाओ G capital M common हो गया 1 by 1 का square 1 by 2 का square 1 by 3 का square and so on कोई दिक्कत आदी बात समझ में तो G capital M ये क्या होगे बटाओ 1 plus 1 by 4 plus 1 by 9 plus so on ठीक है इस तरीके से आपका क्या हो रहा है ये हो रहा है ओके तो 1 by 1 plus 1 by 4 1 by 9 1 by 16 यहां पर क्या हो जाएगा 1 by 4 का square 16 और इधर क्या हो जाएगा 1 by 5 का square 25 and so on कुछ 1 by 4 1 by 9 3M आचा 1, 2, 4 है sorry 1 के बाद 2 के बाद 4 है फिर आसान हो जाएगा 1, 2 के बाद क्या हो जाएगा 4 है ना sorry फिर आसान है अपने लिए यहां तो यह कैसा हो जाएगा capital G capital M 1 plus 1 by 4 plus 1 by 16 प्लस आगे क्या हो जाएगा फिर 8 का square हो जाएगा ना तो 64 हो जाएगा and so on ठीक है अच्छे से समझा यहां तक अब आप देखो बिटर है इनका इनका ratio बताओ कितना होगा इनका इनका ratio कितना इसको इससे divide करो कितना होगा इसको इससे divide करो क्या हैगा कुछ क्लिक किया दिमाग में ऐसा कुछ हमने पहले कभी पढ़ा है कभी पढ़ा था? सिरीज पढ़ाया था मैंने जब आपको basic mathematics पढ़ा रहा था तो वहाँ उमने सिरीज पढ़ाया था आप देखो समझ में आ रहा है कि क्यों पढ़ाया था? ठीक है? तो सिरीज यहाँ पर use होगा कौन सवाला? आए? geometric progression यहाँ क्या है? common ratio आ रहा है linguistic terms के difference कभी है समझ गए तो यहाँ पर क्या है? हमें जो सिरीज दिख रहा है वो geometric progression का Series दिख रहा है इसमें 1 by 4 से multiply करोगे यह आएगा इसमें 1 by 4 से multiply करोगे यह आएगा इसमें 1 by 4 से multiply करोगे यह आएगा and so on, समझ गे, तो यह GP series है, तो अब बताओ, बेटे मुझे, कि क्या हमको सिखाया गया था, कि geometric progression को कैसे add करना है, infinite वाला, यह कौन सा वाला है, मैंने दो बताए थे, एक infinite series रहेगा, और एक finite series रहेगा, तो यह कौन सा वाला है, infinite series है, बतादो, infinite में क्या होता है, बेटे, क्या formula होता है, यह क्या चीज है, बेटा, यह क्या चीज है, फर्स टॉम है, और common ratio कितना हो गया, 1 by 4, क्या formula होता था, A upon, A upon 1 minus R, यही होता था, बोलो बेटे, A upon 1 minus R, तो G capital M, ए कितना है, बेटा, 1 upon 1 minus R, कितना है, 1 by 4, कितना हो गया, बच्चे, G capital M, upon 4 minus 1, 3, 3 by 4, 4, उपर चला आगी बात समझ में आपको, तो देखो क्या है, बेटा, अंसर, तहां गया, तहां गया, तहां गया, तहां गया, चेंट पॉइंट 3, 0, अरे, आया, क्या आंसर है, 4 GM by 3, direction कि दर है, बेटे, direction कि दर है, देखो, along X axis है, तो अगर आप इसको direction डालना चाहते है, तो कौन सा होगा, X axis को कौन बताता है, I cap, so the answer is, 4 GM by 3, I cap, कुछ दिक्कत है, बोलो, अच्छे से समझ में आया, ओके, आगे बढ़ जाओं मैं, और किसी को है कुछ, कोई और doubt है, बच्छे, आगे बढ़ूं मैं, topic आगे बढ़ाओं, चलो, तो हम लोग कर रहे थे, क्या वो दोते, multiple masses हो गए, तो उसमें कुछ दिक्कत हो, तो बोलो, आगे बढ़ जाओं, ठीके, चलो, next heading डालना, बेटा, next heading डालना, gravitational field due to, gravitational field due to, uniformly distributed mass, अबलिक में कर देना, continuous body, क्या मतलब हुआ, बेटे, अभी तक जो हम problems कर रहे थे, उसमें क्या था, अलग-अलग point mass होते थे हैं, दो masses के बीच में, दो points के बीच में क्या होता था, एक proper distance था, आप उसको अलग-अलग separate separate देख पा रहे थे, देख पा रहे थे ना, अब मैं ये pain बोलू है ना, ये marker है, तो इस marker में बहुत सारे particles हैं, मैं बोलू कि बताओ, दो points आपको अलग-अलग दिख रहे हैं क्या, नहीं दिख रहे हैं ना, सारे particles क्या हैं, इसमें continuous हैं, ठीके, इसमें mass क्या है, इसमें पूरी तरीके से बिखरा पड़ा है, distributed हैं, ठीके, तो ऐसे जो bodies होंगे, उनको हम क्या बोलेगे, continuous body बोलेगे, है ना, और अगर ऐसा रहे तो एक पतली सी rod होती है, एक mass यहां होता है, ये दोनों mass मुझे separate रिखाई देते, तो वो क्या हो गए, क्या बोलता है, discrete, मतलब separate, separate mass था, अभी तक जो कर रहे थे, वो separate mass होते थे, अभी हम क्या करने वाले हैं, अगर continuous mass का distribution है, ठीके, तो उसके कारण करने वाले हैं, आगी बात समझ में, तो gravitational field due to, due to, लिखा ना, आपने heading डाला ना, due to continuous mass, तो अब आपको ये समझना पड़ेग कि हम mass को कितने तरीके से distribute कर सकते हैं, तो बिटे mass को हम लोग 3 तरीके से distribute कर सकते हैं, एक line पर mass distribute कर सकते हैं, एक plane पर mass को distribute कर सकते हैं, एक volume में mass को distribute कर सकते हैं, समझा के नहीं, ठीके, इसमें जो mass का distribution है, वो कैसा है बिटा, linear है, है ना, अगर ये table की बात करों, तो इसमें तरीके से हम तीन तरीके से मास का डिस्टिबूशन कर सकते हैं तो मास डिस्टिबूशन तो तीन तरीके से यूनिफॉर्म मास डिस्टिबूशन कर सकते हैं एक को हम लोग बुले के बिटा लीनियर मास डिस्टिबूशन linear mass distribution ठीक है बिटा linear mass distribution इसमें क्या करते हैं हम लोग mass को per unit length में mass को बराबर equally क्या कर लेते हैं divide कर लेते हैं इसको हम लोग lambda से show करेंगे बिटा तो mass per unit length ठीक है बिटे mass per unit length lambda क्या हुआ बिटा mass distributed per unit length अरे बात समझ में आ रही है आपको, अगर बेटे आपको lambda दिया हुआ है, इसका मतलब mass per unit length दिया हुआ, यानि kg per meter दिया हुआ रहेगा, तो अगर मालो एक proper length का mass चाहिए, तो क्या करोगे, कोई चीज per unit length पता है, तो एक proper length का पता करने के लिए क्या करना पड़ेगा, multiply उस element का, डियल लेंद का mass कितना होगा, तो सर लेमडा इन्टो डियल होगा, समझ गे, similarly, दूसरा होता है बटा, aerial mass distribution, इसमें हम लोग क्या करते है, mass को area पर distribute करते है, इसको अपन sigma से show कर सकते है, किसे, sigma से, इसको क्या कहते हैं, बटा, dm by da, मास per unit area, ठीक है, मास per unit area, बताओ इसमें dm कैसे निकलेगा, अरे जल्दी बोलो, dm कैसे निकले, sigma into da, अगर sigma पता है, तो आपको क्या करना पड़ेगा, area से multiply करना पड़ेगा, उसका mass पता चल जाएगा, और तीसरा है, volume mass distribution, volume mass distribution, ठीक है, volume mass distribution, इसको अपन रो शेशो करते हैं, रो, ठीक है, तो इसमें क्या ह हो गया, mass per unit volume, इसी को अपन density कहते है, mass per unit volume को ही क्या कहते है, density कहते है, तो therefore, dm इस case में कितना होगा, बताओ, rho into dv, अच्छे से समझा, तो इस तरीके से अगर अलग-अलग परकार का mass distribution होगा, तो हमें अगर एक particular length या particular area या particular volume का mass निकालना हो, तो हम इस तरीके से निकाल स सकते हैं, understood, okay, आगे बढ़ जाओ, चुल, तो जो सबसे simple mass का distribution हमें समझ में आता है, वो है linear mass distribution जैसे की rod, ठीके, जैसे की rod, तो सबसे पहले हम लोग निकालेंगे, heading डालिए, पहला, gravitational field, gravitational field due to, ओके, gravitational field due to a uniform rod, uniform rod, ठीके बच्छे, एक uniform rod के कारण हमें क्या करना है, gravitational field निकाला, तो चलो मैंने एक rod पकड़ लिया, ठीके बच्छे, इसकी लंबाई कितनी है, capital L, इसका total mass कितना है, capital M, ओके, यहाँ से, यहाँ से, d distance पर कोई point है, यहाँ मुझे क्या करना है, field निकालना है, ओके, क्या करना है, field निकालना है, कैसे निकालूंगा बच्छे, तो सबसे पहले मुझे यह बताओ, यहाँ पर mass का distribution कैसा होगा, mass का distribution कैसा होगा, lambda, sigma की rho, lambda, समझ गए, linearly है, तो lambda होगा, कितना होगा बचल लेमडा, lambda क्या होता है, mass per unit, volume, total mass कितना है, capital M, total length कितना है, capital L, तो lambda equal to क्या होगा, M by L, इतनी बात समझ में आ गई, तो बेटे, अगर मैं यहाँ पर एक छोटा सा element काट लेता, कितनी लंबाई का, dx, और मैं बोलता कि इस point से, इस point की दूरी कितनी है, x है, चलेगा, बोलो, तो जब मैं एक element काटता हूँ, इसका मतलब क्या हो जाता है, एक point mass हो जाता है, point mass के कारण, field निकालना आता है क्या हमें, क्या है formula उसका, gm by r square, gm by r square, तो यहाँ क्या हो जागे बेटा, g, इसका mass को मैंने क्या बोला, dm, बताओ dm कितना बेटे, dm कितना, मैंने क्या बोला था, बताओ जल्दी, lambda into dl, तो dl इसका कितना है, dx, तो lambda dx, lambda कितना बेटा, m by l, m by l, dx, नहीं न समझा, तो g, इसका mass dm, आपन क्या बेटा, यहाँ से यहाँ तक की दूरी, x square, अरे बोलो, तो यह छोटे से mass की वज़ए से field निकला, तो field भी बहुत छोटा सा होगा, इसको मैं d e बोलूँँगा, ओके, अब मुझे क्या करना पड़ेगा, बोलो तो बłyटा, टोटल निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा, इंटीग्रेट करना पड़ेगा, करना पड़ेगा कि ने, इसको इंटीग्रेट करूँगा, तो यह मुझे क्या अधे देगा बिटा, total field देगा, है न, g, इतना था, तो सर यह इतना था, capital M by L dx, आप उन क्या है बच्छे, x square, यह एक चीजे क्या है, constant है न, g constant, capital M constant, L constant, ठीक है, तो इसको क्या करेंगे, बाहर लेंगे, g capital M by L constant बाहर आ गया, dx by क्या बच्छा बच्छे, x square, अच्छा बताओ, मैं limit कहां से कहां रखू, limit कहां से कहां रखू, बोलो जल्दी बोलो, जोर से बोलो, अरे कल तो सेम टाइप का किये थे न, कल किये थे न ये, फिर भी ऐसे कर रहे हो तुम लो, बोलो, आए, गजब, लाड़ेश कर दी तुम तो, कहां से सुरू है, d से, कहां खतब है, d प्लस l, क्या करते हो तुम लो, नहीं दिख रहा है, है, चस्मा भी लगाए हो कई लो, फिर भी, नहीं समझा रहा है, यहां से यहां तक, देखना कहां से है, यहां से, यहां से यह वाला इंड कहां से सुरू हो रहा है, d से, खतम कहां हो रहा है, d प्लस l पर, नहीं समझा, तो क्या हो जाएगे बिटल लिमीट D से D प्लस L तक ठीक है चलो तो बताओ क्या हो जाएगा G M by L है ना बताओ इसका integration integration बोलो dx by x square integration क्या हो जाएगा एक तो mask लगा के बोलते हो तो हमें कुछ समझ जाता नहीं है बोलो अधि को पहले उपर ले जाएंगे पावर क्या हो गया? माइनस टू ठीक है? तो X का पावर क्या हो जाएंगे? माइनस टू पलस वन, माइनस टू पलस वन. limit d से d प्लस l तक समझ गए तो g capital m upon l क्या हो जाएगा x का power minus 1 minus 1 d से d प्लस l बिल्कुल सेम चीज़ किये थे कल तो g capital m ये क्या हो गया minus 1 by x d से d प्लस l है ओके इधर मिटाओ गटे इस तरफ मिटाओ ओके तो क्या हो जाएगा देखो limit रखना है बस अब minus को बाहर कर लेता हूँ तो minus capital g capital m upon l अब बचा क्या only 1 by x नीचे में d से d प्लस l ठीके बच्चे तो फिर minus g capital m by l 1 by d plus l minus 1 by d minus g capital m by l d into d plus l क्या हो जाएगा d minus d minus l क्या है ये ये cancel हो गया minus minus plus हो गया और l और l क्या हो जाएगा cancel हो जाएगा direct करा समझा है कि नहीं है confused हो गए चलेगा ना फिर से करो तो क्या बच्चा बच्चा बटा g capital m upon d into d plus l okay this is the gravitational field at any point which is d distance from one end एक end से d distance पर है तो उस point पर जो field आएगा इस rod की वज़े से वो कितनी होगी इतनी होगी अच्छे से समझा बोलो भई कोई दिक्कत आगे बढ़ जाओ noted अप्च्चा बटाओ आगे बटाओ आगे बटाओ कोई पर आगे आगे जागे 10 त दीग पर पर भई नेक्स्ट एडिंग हुआ ना बोलू क्या आगे इधर मिटाओं नेक्स्ट एडिंग ग्रेविटेशनल फिल्ड ड्यू टू ग्रेविटेशनल फिल्ड ड्यू टू यूनिफॉर्म शर्कूलर रिंग यूनिफॉर्म शर्कूलर रिंग एटन एक्सिल पोजिशन एक्सिल पोजिशन एक्सिस एक्सिल ठीके एक्सियल पोजिशन ओके तो भई रिंग शमद रही हो ना आप रिंग मतलब नोटा हो गया हो लग रहे निकल नहीं रहे ठीक है यह रिंग हो गया बिटे ओके और एक्सिस कौन सा होते है इसके सेंटर से पास होने वाली लाइन क्या है यह रिंग है और यह इसके सेंटर से पास होने वाली जो लाइन होती वह एक्सिस होती है इस एक्सिस पर किसी पॉइं मैंने ये ग्रेविटेशनल फिल्ड due to uniform शर्पुलर रिंग at its axial position तो मैंने ये हमारा क्या हो गया रिंग हो गया ये इसका सेंटर हो गया और ये इसका एक्स्स हो गया आरी बात समझ में तो यहां पर मैंने कोई एक point choose कर लिया, यहां मुझे क्या चाहिए, फिल्ड चाहिए, ठीक, यह दूरी मैंने क्या ले ली, सपोज X, और यह मान लो इसका क्या है, radius, ring का radius, अब मुझे एक चीज बताओ, कि यह ring कैसे रखा हुआ है, आपको दिख ऐसे रहा है, लेकिन यह actual कैसा है बटा, ऐसा, समझ ग क्या है, इस बोड के पीछे है, ठीक, तो इसको मैं dash कर देता हूँ, dash वाला पार्ट क्या है, पीछे है, नहीं समझा ना, imagine कर पा रहे हो, है न, this is like this, ओके, अच्छे से समझ में आ रहे है, यह वाला जो dash पार्ट है, वो बोड के पीछे है, और यह वाला पार्ट ऐसे है, ज लेमडा सिग्मा की रो, जल्दी बोलो बच्छे, लेमडा सिग्मा की रो, सिग्मा, क्यों ऐसा लगता है बटा सिग्मा, एरे सर्फेस प्लेन होने से क्या होता है, मास कहा है, मास को सिर्फ किनारे किनारे है न, नहीं समझा रहे है, इस पूरे में है क्या, पूरे में है क्या mass यह surface area ना इस पूरे में है क्या? mass तो सिर्फ किनारे किनारे यह लंबाई पर है circumference पर है बस समझा की नहीं? mass का आ है? सिर्फ circumference पर है अच्छे से समझा? ठीक है? तो यहाँ पर भी mass का जो distribution है वो किस रूप में है? lambda की रूप में है? अच्छे से समझा? मास कितना है DM है अच्छे से समझा और मुझे फिल्ड कहा निकालना है यहां निकालना है जो मैं DM लेता हूँ वो DM कैसा होता है DM कैसा treat होता है एक point mask की तरह point mask की वजह से यहां पर फिल्ड निकालना है कैसे निकालूँगा क्या formula लगेगा सीधा DM by R square तो कौन सा R यह वाला R यह दूरी चाहिए मुझे नई इसको मैं बोल लेता हूँ बटा small R चलेगा न क्या हम small R को निकाल सकते हैं कितना बटा square root R square plus X square यह small R है तो बताओ इसके वजह से जो यहां फिल्ड होगा वो कितना होगा E बरावर बोलो capital G DM upon R square यही होगा ना फिल्ड कुछ दिक्कत है आचा चुकि यह छोटू सा मास लिया था यह फिल्ड भी क्या होगा बटा बहुत छोटू सा होगा D E इसका direction किदर होगा बच्चे बताओ direction किदर होगा इस फिल्ड का अरे बोलो बच्चे किदर इस तरफ इस तरफ किस तरफ अरे left में किदर Line बताओ ना इसकी तरफ जाएगा ओके तो इस फिल्ड का जो direction होगा वो इस तरफ होगा अर एसा नहीं समझा कि होगा की नहीं बताओ कुछ सक है इस में ना अच्छे सी समझा अब मानलो बच्चे मैनने इसको angle मानल लिया theta चलेगा है इसको मानल लिया angle theta इसको theta मानू किसको theta मानो इसको the div cos theta चलो इसको angle माल लिया थीटा तो इधर क्या आएगा D E Cos Theta और उपर क्या जाएगा D E Sin Theta अच्छे से समझा अरे बोलो अब ये जो D E Cos Theta है वो किदर लग रहा है Along the Axis लग रहा है ये किदर लग रहा है Along the Axis लग रहा है अच्छे से समझा अब ध्यान से सुनना जैसा ये मास है वैसा ही इसके अपोजीट में एक मास इधर भी होगा समझ रहे हो ठीक है उसके Current Field बिल्कुल वैसा ही इधर बनेगा है ये एंगल भी वही थीटा होगा वैसा ही D E Cos Theta इधर और D E Sin Theta इधर आएगा ये D Sin Theta ये D Sin Theta क्या हो जाएगा बिटा इसका मतलब Vertical Component क्या हो जाएगा Cancel हो जाएगा क्यूंकि हर एक Point के Corresponding उसके Opposite में एक Point होगा हर एक Point के कोई भी Point लेंगे तो वो सब एक दूसरे को Vertical वाले को क्या कर देंगे Cancel कर देंगे आगे इतनी बात समझ में आपको ओके तो चलो भाईया हम क्या करें इनी को आड़ कर ले बस D E Cos Theta को सबका आड़ कर लो जितने भी element बनेंगे सारे के D E Cos Theta को आड़ कर लेंगे तो मुझे क्या मिल जाएगा Native Field मिल जाएगा जो कि किदर होगा Axis के Along होगा Along D Axis होगा अच्छे से समझाना तो चलो तो D E Axial कितना हो गया भाई D E Cos Theta D E कितना था D E कितना था Sir इतना था Capital G D M By R Square अच्छा Cos Theta कितना हो जाएगा बिटा Cos Theta कितना Base upon Hypotaneous Base कितना है X Hypotaneous कितना है R R इना बात समझ में तो X upon Hypotaneous R Sorry R R Okay कुछ दिक्कत है तो D E Axial Equal to हो गया भच्छे Capital G D M X Upon R का Q अब D M की ये समझ में आ गया तो हमें क्या दिखा रहे कि ये छोटूस आया है सिर्फ D M की वज़े से Total लिकालने के लिए क्या करना पड़ेगा Integrate करना पड़ेगा इसको integrate करोगा इसको भी Integrate करोगा दिए मुझे क्या देदेगा Axis के along Total फिल्ड देदेगा है ना और इधर देखो तो Capital G बदलेगा क्या नहीं X बदलेगा क्या X बदलेगा क्या वो भी constant है R बदलेगा क्या R बदलेगा वो भी नहीं बदलेगा ये सारी चीज़े constant बचा क्या सिर्फ DM DM का integration मतलब क्या हुआ DM का integration मतलब क्या हुआ सारे DM मतलब सारे point को क्या कर लेना add कर लेना सारे point के mass को add कर लूँगा तो उसका total mass ही तो निकल जाएगा नहीं समझा ठीक है So इसके place पे अपन क्या रख सकते capital M जो कि उसका total mass था ओके तो क्या हो कि बचा capital G capital M X अपन R कितना माने है देखो तो R square प्लस X square का root है ना R square सोरी capital R square plus X square का root root का मतलब क्या होता है बचा power 1 by 2 है ना और उस पर power क्या है cube क्या मतलब हुआ अरे जल्दी बोलो अरे बोलो ना X square का power 3 by 2 this is the field due to a uniform circular ring ठीक है आगी बात समझ में E xl capital G capital M X upon R square plus X square का power 3 by 2 ओके आया समझ में आपको आपको 5-4 10-4 हुआ यहां तक की बात समझ में आई आगे बढ़ू मैं ठीक है अब अगर मैं ये बोलू बेटा की यहां पर सेंटर पर फिल्ड कितना होगा क्या होगा बोलो जल्दी बोलो जीरो क्यों होगा जीरो बेटा अरे यहां नहीं दिख रहे क्या एक्स जीरो हो जाएगा न वहाँ पर सेंटर पर क्या हो जाएगा जीरो something multiplied by zero क्या यहां से भी तु दिख रहा है आया कि यह नहीं समझ में अच्छे से समझा तो center पर field कितना होता है zero होता है special case ऐसा करके लिखो special case यहां तक note किया ना तुमने note क्यों नहीं किया कभी करेगा note करो notes proper बनने चाहिए बिटा आपके जैसा खोड़ियापा मत करो तुम लोग है ना notes proper बनने चाहिए नहीं दिख रहा है यह क्या क्या लाद दिये है एक दम से दिमाग करा हो रहा है है चुट गया जल्दी करो अच्छा बता है तन्वी चवान तुम वह देखती क्या चाइनीज पिक्चर नहीं देखती अच्छा पिक्चर में निंजा लोग आते हैं ना ऐसे बाल बानते हैं किसी नहीं देखा चाइनीज पिक्चर उसका क्या बोलते हैं वह क्या ना जैकी चेन वगएरा का एक भी पिक्चर नहीं देखी ऐसे बाल बानते की नहीं बताओ सही वह लाकिन भी इसको देखता हूं तो मैरे को वो पिक्चर याद आ जाती है कि एक आतो पिक्चर में देखना अक्सर देता है से्ट मैक्स पर कुंख़ो हमसर्ण एसा करके पिक्चर देखा है कि उसमें सब एक से टैलनेटिट रहते हैं एक औरत रहती है वो ऐसा आवाज निकालती ही कि पूरे गुंडे मर जाते है ऐसा भाग जाते है देखा है? है न? और एक ठो पूरा मेंडग के जैसे ऐसे फैलाता है वो खतर नाज एक सेक पिक्चरे बनाते हैं वो लोग भी साउथ वाले भी फेल है उनके सामने यह समझा आगया क्या आपको तो special case डाल आपने heading डालो special case special case at the center of the circular ring at the center of the circular ring ठीक है? at the center of circular ring तो ऐसा लिखना बटा since since at center center x equal to 0 है ना? and formula आपके पास क्या है बटा? यह x c l बराबर capital G capital M x upon r square plus x square का power 3 by 2 है ना? तो therefore जब आप इसमें x equal to 0 put करोगे तो यह वाला क्या हो जाएगा बटा? 0 हो जाएगा है ना? वहाँ पर field क्या होता है? 0 होता है ठीक है? यह बराबर क्या होता है? 0 समझ गए ना? अच्छे से समझा? कौन सा वाला? last वाला? अई गुडिये दीखतू रहा है? नहीं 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 पूरा चीज़ समझा हूँ यह नहीं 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 किस नहीं पूरा चीज़ समझा नहीं है? यह तू बोलतो रहा हूँ? सेंटर पे X equal to 0 X कहा रहा? यहां से यहां से यहां से? यही है ना X यहां पौँचू गए तो X क्या हो गया? इसमें भी दिक्कत है X 0 हो गया तो एक्स्प्रेशन में रख दो ना x0 है समझा कि नहीं किलिए है मेरी बात next heading डालना next heading डालना variation of variation of gravitational field due to variation of gravitational field due to uniform circular ring uniform circular ring uniform circular ring लिखा heading समझो जैसा कि आपको दिख रहा है कि हमारे पास क्या expression आए बिटा e बराबर since e बराबर g capital M x upon r square plus x square का power 3 by 2 ठीक है अगर मैं क्या करता हूँ इसमें variable term कौन सा है बिटा बताओ variable term कौन सा है बताओ x है ना x ही variable है capital R तो उसका radius है वो थोड़ी बदलने वाला है या फिर capital M उसका mass है वो भी नहीं बदलने वाला capital G तो constant होता ही x variable है तो अगर मुझे इसको differentiate करना होगा तो किसके respect में करूँगा x के respect में करूँगा है ना बिटे तो ये क्या हो जाएगा कौन सा rule लगेगा इसमें बताओ u by v क्या rule था बताओ बिटे capital G capital M तो constant है पहले इसको constant रखते थे r square plus x square v को constant रखते थे इसको differentiate करते थे x कड़ x के साथ differentiation कितना बिटा 1 फिर minus लगाते थे इस बार इसको constant रखेंगे और इसको differentiate करेंगे इसका कितना हो जाएगा 3 by 2 क्या बचेगा r square plus power को सामने multiply करते थे एना एक घड़ जाएगा तो बचेगा 1 by 2 और फिर इसके अंदर क्या है x square r square का तो 0 हो जाएगा constant है x square का क्या हो जाएगा x equal to ये पूरा term आया है एक चीज याद करो मैंने बताया था maxima या minima ढूंडना बताया था मैंने बोलो क्या करते थे maxima या minima ढूंडने के लिए अरे बोलो बचे बोलो how to find position of maxima और minima नहीं याद है ऐसे चूप रहते हो ना तो मुझे बहुत गुस्सा आता है नहीं बोलोगे हाँ ना याद नहीं है सर पढ़ाये ही नहीं हो सर ऐसा कुछ तो बोलो सर ऐसा आपने कभी पढ़ाये नहीं पढ़ाये मैंने पढ़ाये क्या याद नहीं है तो ऐसा इमानदारी से बोलो ना तुम लोग बच्चे हो, मन के सच्चे हो, फिर भी बोलते नहीं हो, ठीके, तो याद नहीं है, थो हमने बताया था बटा, एक बार differentiate करो, equal to zero करो, है ना, एक बार differentiate करो, equal to zero करो, क्या मिलेगा, maxima या minima मिलेगा, तो differentiate किया ना हमने, इसको equal to क्या कर दू, zero कर दू, आया क्य समझ में, ठीके, तो इसको मैं equal to zero कर दूँगा, तो क्या होगा, ये उधर चला जाएगा, zero हो जाएगा, इतना बचा, नहीं, तो क्या बचा, r square plus x square का power 3 by 2, minus 2x into x, क्या होगे बटा, 2x square into 3 by 2, into r square plus x square का power 1 by 2, यही बचा न, equal to क्या, zero, ये 2 और ये 2 भी cancel हो गया, है न, अरे बोलो बटे, तो ये हो गया, r square plus x square का power 3 by 2, और ये उधर चला करके क्या हो गया, 3x square, और r square plus x square का power 1 by 2, है न, बटा, ये इसके 1 by 2 को क्या कर देगा, खतम कर देगा, 1 by 2 खतम होगा, तो इसमें क्या बचेगा, है न, 1 बचेगा, तो r square plus x square, ये बचा, और इधर क्या बचा, 3x square बचा, तो r square बराबर क्या बचा, इधर चला जाएगा, 2x square बचा, तो x square बराबर क्या बचा, r square by 2 बचा, अरे बोलो बोलो, तो therefore x बराबर क्या बचा, r by root 2, प्लस, नहीं समझा न, प्लस माइनस आर बाई रूट टू अरे बोलो अच्छे से समझा ठीक है तो इसका मतलब क्या हुआ कि जब X आपका आर बाई रूट टू की बराबर होगा लेफ्ट में भी और राइट में भी है ना तो उस समय उस समय आपको क्या होगा maximum gravitational field मिलेगा समझ गए क्या अच्छे से समझा कुछ दिक्कत है तो बोलो कहीं कोई तकलीफ पक्का ना तो अगर मैं इसका variation बनाऊँ फिल्ड का gravitational field यह जैसे कि आपका circle है यह circle है इसको मैंने origin माना है है ना बिटा इसको मैंने क्या माना है इसके इस तरफ क्या हुआ प्लस इसके इस तरफ क्या हुआ माइनस ओके तो अगर मैं graph बनाऊँगा ठीके तो यह कुछ इस तरीके से बनेगा center पर क्या था बिटा 0 था की नहीं center पर क्या था 0 था और इधर मैंने e रखा और इधर मैंने r रखा तो कब बोल रहा हूँ है जब r by root 2 होगा और इधर भी जब r by root 2 होगा आगे क्या बाद समझ में बिटा अब जैसे कि माल ये center है ना ठीक है ये center है तो जब हम इधर रहेंगे बिटा तो field का direction किदर रहेगा इधर के किसी point पर field का direction किदर रहेगा field का direction हमेशा mass की तरफ होता है mass इधर है इस तरफ रहेगा ये direction क्या हुआ बिटा negative direction हुआ विधर कही रहुआ तो direction इधर रहेगा positive direction तो इसको मै इस तरीके से बना सकते हूं नहीं समझा समझा क्या है पर आपको क्या मिला था, maximum, तो देखो, r by root 2 पर क्या है, maximum, इधर भी क्या होगा, r by root 2 पर maximum, इधर क्या है, negative direction में इधर क्या है, positive direction में है, अच्छे से समझा, ठीके, तो आपका जो gravitational field का variation है, वो क्या देख रहा है, center पर क्या होता है, zero होता है, फिर बढ़ता है, और फिर क्या होने लगता है, घटने लगता है, जब हापन infinity पर जाएंगे बिटा, infinity पर जाएंगे तो सुचो क्या होगा, है ना, x जब infinity रखोगे तो क्या होगा, something divided by infinity क्या हो जाएगा, zero, हो जाएगा ना, बाद में फिर zero, समझा क्या, तो this is the variation of gravitational field due to, due to, ये कि सिच के लिए है, circular ring के है, है ना, center पर zero, फिर बढ़ा, फिर maximum गया, और फिर दूर जाकर के क्या हो जाएगा, zero हो जाएगा, ओके, स्रुस्टी नोटेड, स्रुस्टी शाहा, मर क्या ना में, अच्छा, उस class में ही क्या, ओके, आगे बढ़ू, इधर मिटाओं बिटा, इधर मिटाओं, next ring डालना, gravitational field due to, दो चीजों से, दो चीजों की वज़े से निकाल लिया, है ना, किस निकाल है, बिटा, rod निकाला, ring निकाला, तीसरा डालना, तीसरा डालना, gravitational field due to, a uniform circular disk, uniform circular disk, डिस्क समझते हो, प्लेट, है ना, डिस्क मतलब प्लेट, या सीडी वाली डिस्क, है ना, उसमें क्या होता है, उसमें मास का डिस्टिबुशन कैसा रहेगा, सोचो, है ना, उसमें सिगमा रहेगा, क्योंकि उसमें एरिया है, पूरे एरिया में मास है, है ना, आ रहा है ना, स ड्यू टू यूनिफॉर्म शर्कूलर डिस्क ओके चल दो तो भई हमने इसमें एक डिस्क बना लिया तो इसमें पूरे में वहाँ से भई है ना इसमें क्या है पूरे में मास ये इसका सेंटर हो गया अगेन हमने क्या किया इसका रेडियस माल लिया कैपिटल आर और ये इसका एक्सिस हो गया बिटा अरे बोलो ये एक्सिस हो गया सेंटर से एक्सिस की दूरी एक्स है ना और यहाँ मुझे क्या करना है फिल्ड निकालना है यहाँ मुझे फिल्ड निकालना है चलो करें बोलो बटे इसमें जो mass का distribution होगा वो केसा होगा बटे सिग्मा इसका mass मालो total कितना है capital M तो बताओ sigma बराबर क्या हुआ बटे sigma बराबर क्या हुआ क्या होगा mass upon area mass कितना है इसका total capital M total area कितना है pi r square तो ये हो गया हमारा sigma नहीं ना समझा बटे ये दिख कैसा रहा है क्या होगा ये नहीं बबारी मोटा हो गया हूँ भूट जुग नहीं पाता हूँ ठीक है आगे इतनी बात ये आपको दिख है ऐसा रहा है बटे लेकिन मैंने ऐसा रखा कैसे है इस तरीके से रखा है इसका मतलब क्या हुआ ये वाला portion क्या है पीछे और ये वाला portion क्या है सामने नहीं ना समझा amazing कर पा रहे हो ना कुछ दिक्कत है अब कैसे रिंग काटे सर अरे बोलो अरे पूछो ना रिंग क्यों काटे सर क्योंकि हमने रिंग का भी पढ़ चुके है हमको रिंग आ गया है ना तो अगर रिंग का पता चल जाएगा तो आ इसमें बहुत सारे रिंग काटे जा सकते की नहीं है ना तो चलो हमने एक ring काट लिया, वो जो ring काटा हमने, मालो, वो कहां पर काटा, y पर कितना मोटा, dy मोटा, चलेगा, अरे बोलो, dy मोटा हमने ring काट लिया, अच्छे से समझा हम लोगों ने, तो बिटे, इस ring की रूप में हमने क्या काटा, element काटा, इस element का जो mass होगा, उसको मैंने dm बोला, ब ring का mass, आपके पास क्या चीज है, sigma है, क्या करना पड़ेगा, dm निकालने के लिए, sigma into dA, और lambda के साथ dL, sigma के साथ dA न, lambda के साथ dL, sigma के साथ dA, rho के साथ dV, है, अभी sigma है न, तो area न, अरे बोलो, तो क्या करना पड़ेगा, sigma into dA, sigma into dA, अब dA किसका, dA किसका, ring का, area किसका लेना है, ring का लेना है न, ring का mass, यह तो ring का area लेना पड़ेगा न बबाबा, तो बताओ, ring का area कैसे निकालो, हम लोग बहुत बार किये हैं ऐसा, हमने center of mass में किया, हमने moment of inertia में किया, उस समय मैं बहुत बोलता था आपको, कि बेटा, यह सब जरुरत पड़ेगा आपको, है न, और अभी बहुत बार पड़ेगा, बहुत बार, pension free रहो, बोलो, कैसे निकालूंगा, इसका area मुझे बताओ, नहीं बताओगे न, कोई नहीं बताएगा, हाँ, मधूरा, बोलो, हाँ, बोलो, कितना हो जाएगा फिर, क्या, क्या बोली, by into y, बाकी चीजें तू सही बोली, थोड़ी सी confused हो रही है, बताओ, 2 pi r, r कितना है इसका, तो हो गया, 2 pi y, इसकी लंबाई हो गया, इसको मैंने क्या बोला, निकाल लो, काट डलो, और सीधा कर लो, नहीं समझा, बेटो बेटा, बदूरा, very good, साबश, ठीके, इसको हमने क्या क्या, ऐसे निकाल लिया, काट दिया, सीधा कर दिया, सीधा करूँगा, तो लंबाई कितना होगा, भाई, नहीं, 2 pi r, इसका radius कितना है, y, तो 2 pi y, तो जब ये सीधा हुआ, जब ये सीधा हुआ, ठीके, तो इसकी ठीकने समने कितनी ले रखी है, dy, और इसकी लंबाई कितनी आई, 2 pi y, ए बेटा, ये rectangle नहीं दिखरा आपको, द इतना आसान है, समझा कि नहीं, तो da बराबर क्या होगे बटा, 2 pi y, dy, अब इस चीछ को यहां रख दूँगा, बटा, तो dm equal to क्या होगया, sigma, sigma कितना लाया था, देखो अपने, capital M by, pi r square, है न, ये क्या होगया, sigma into, da कितना होगे बटे, 2 pi y, dy, कुछ कटा, ये और ये कटा क्या बचा बटे, dm equal to, 2m by r square, 2m by r square, ydy, ydy, कुछ दिक्कत है, अभी तक, हाई बटे, अब बताओ, ring के वज़े से field कितना था, ring के वज़े से field का formula क्या था, है, field due to ring, क्या था, बोलो, g, capital M, m किसका लेना था, ring का, अभी ring का mass कितना है, dm, तो g into क्या लिखुँगा, dm, into क्या बटा, x, into क्या, x, x वही रहेगा, क्या लग होगा, x तो वही है, x upon, क्या बटा, r square, r क्या था, radius, किसका, ring का, अभी जो आपने ring लिया है, उसका radius कितना है, y, तो क्या हो जाएगा y square plus, बोलो, x square का power 3 by, समझा की नहीं, अरे, अच्छे से समझा, तो g, dm, x, x by y square plus x square का power 3 by 2, ओके, अब dm की value put कर दूँ, यहां से, है न, put कर देता हूँ, तो, capital g, 2 capital m, y dy, है न, 2 capital, 2 m, y dy, by r square, into y square plus x square का power 3 by 2, into x, कुछ चुटा तो नहीं, ध्यान देना, थोड़ा, कुछ चुटा क्या, है, कुछ चुटा तो नहीं, अरे, बोलो, यह, तुम लोग के पास, कम से, 28-56 आखे हैं, न, तो आप लोग ज्यादा अच्छे से देख सकते, एक-एक को नहीं बोला, मैं, पुल मिला करके, इतनी आखें बोला, है न, एक को इतनी आखें हो जाती तो, फिर तो, डाय नहीं दिखते हैं, हम लोग है, आई क्या इतनी ब क्या बोलूँगा उसको, D, E बोलूँगा, है न, टोटल फिल्ड निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा, आप सोचो, इंटिग्रेट करना पड़ेगा, अच्छा सोचो, इंटिग्रेशन किसके रिसकोन सा चीज वेरियेबल दिख रहा है आपको इसमें, वैरी कौन सा ची बड़ा रिंग, और बड़ा रिंग, और बड़ा रिंग, सबसे बड़ा रिंग, नहीं, तो ये थोड़ी बदल रहा है, नहीं समझा, अच्छे से समझा, तो इसमें क्या हो रहा है, वाई बदल रहा है, कहा से कहा तक बदल रहा है, बताओ, सबसे छोटा रिंग, सेंटर प किसको integrate करना है तो भाईया हमको समझ में आया कि इसमें से y variable है तो क्यों ना हम बाकी चीज़ें बाहर कर ले कर ले तो क्या-क्या बाहर आजाएगा बताओ 2 बाहर आएगा capital G बाहर आएगा capital M बाहर आएगा x बाहर आएगा r square बाहर आएगा क्या बचा अरे बोलो बटे इन उपर में बचा ydy और नीचे बचा y square plus x square का power 3 by 2 कहां से कहां 0 से r तक अरे बोलो आप तो सर इसका integration कैसे करें ये तो बहुत ही बहुत ही बहुत ही बेकार दिख रहे हैं क्या मस दिख रहे कि बेकार दिख रहे हैं करने लाइक दिख रहे हैं हो पाएगा क्या करूं बताँ क्या करूं क्या करेंगी कैसा रूल लगाएंगे पावर रूल ही इसमें अपन क्या करेंगे बच्चे substitution हैना हमने बताए integration by substitution method वो लगाएंगे हैना हाँ तो क्या होता था sir integration by substitution method में तो माल लो कि हमने y square plus x square को something माल लिया r square चलेगा ओके चलेगा ना अब इसमें x जो है वो constant है कि variable है वेटा एक्स constant है उसका differentiation क्या होगा 0 तो मैं इसको क्या करता हूँ इस equation को r के respect में differentiate करता हूँ चलेगा तो देखो इसका कितना हो जाएगा पहले तो y square है तो 2y हो जाएगा फिर क्या करना पड़ेगा dy by dr x तो constant था उसका क्या हो जाएगा 0 और r square का क्या हो जाएगा 2r नहीं समझा अच्छे से समझा कुछ दिक्कत हो तो बोलना तो 2ydy बराबर क्या हो गया बटा 2rdr है ना तो यह 2 और 2 समझा हो गया क्या बचा बटे ydy बराबर rdr इधर की चीजे मिटाओं तो मैं चलेगा नोट किया है आपने सबने नोट डाउन किया है चलो इधर मिटाता हूँ मैं ताकि मुझे थोड़ी space मिल जाए कितने बच्चों को डर लग रहा है यह सब देख करके यह क्या चल रहा है सर कल तक तो सब कुछ बहुत अच्छा चल रहा था है यह आज क्या हो गया है डर लग रहा है बोलो यह मांदारी से बताओ डर लग रहा है ना डरने कोई जरुरत ही नहीं हमको इनकी जरुरत नहीं ह जो result आएगा उसकी ज़र्वत है असान हो गया ना हो गया ना टेंशन खतम तो ऐसे टेंशन रिलीज कर दिने का जो तुमको लगे ना कि ये बहुत उपर जा रहे तो मान ले ना कि ये आएगा ही नहीं सर पूरा सर ऐसा option नहीं है कि पूरा physics को कोई ऐसा मान ले ऐसा मान ले कि ऐसा कोई subject हमें पढ़ना ही नहीं है है ना कहीं ऐसा मन में लड़ू फुटता है कहीं ठीक है ऐसा अपने को derivation थोड़ी आना है भई हमको competition में derivation करना है क्या नहीं करना है ना हमको क्या चाहिए बटा है result चाहिए तो application important है understood तो डर लगे तो ऐसे इस तरीके से मन को तसल्ली देने का आपको सीखना चाहिए कोशिश करना चाहिए कि पूरा derivation आप कर पाओ नहीं भी हो तो डरने की ज़रत नहीं है हर किसी को 180 में 180 थोड़ी चाहिए कुछ बच्चे 120 भी लाएंगे तो चलेगा दो टरेके बच्चे होते हैं एक्टोली तीन तरेके बच्चे होते हैं जिनको कोई लेना देना ही नहीं है दूसरा जो सिर्फ चाहते है कि किसी तरीके से MBBS बन जाए और तीसरा जो ये चाहते हैं को अपने मन पशंदध कॉलेज में पढ़ना है जिनको मन पशंद कॉलेज में पढ़ना है, उनको क्या करना होगा? सब करना होगा. जिनको सिर्फ सीट चाहिए, तो वो 70-80% सी लेबस करेंगे, तो भी चलेगा. और जिनको मतलब ही नहीं है, वो कुछ भी नहीं करेंगे, तो भी चलेगा. तो अपने आपको कैटेगराईज करने का, कि हम किस कैटेगरी में हैं? है ना? कितने बच्चे हैं कि मन पशंद कॉलेज में पढ़ना चाहते हैं? हाँ, तो फिर सब करना पड़ेगा. ठीक है? अब बागी ऐसी करना है, तब तो टेंचन ही नहीं लेना? अरे, यह ऐसा ही है, आ अपन आर स्केर, एकदम मैजिक हो जाएगा, देखो, वाई, दी, वाई, के बदले क्या रख लो? आर, डी, आर, इसी को कहते हैं, सब्स्टिटूशन मेथड, क्यों कि हम क्या कर रहे हैं? सब्स्टिटूट कर रहे हैं, है ना? एक के बदले दूसरे को, वाई स्क्वेर प्ल बहुत आसान हो गया क्या? 1 by r square dr, अरे ऐसा अभी अभी किये थे क्या? सुबह भी किये थे, कल भी किये थे, परसौ भी किये थे, मज़ा ही आया थे, सर बताओ कितना हो गया उसका? अरे जल्दी बोलो, minus 1 by r, साबश, minus 1 by r, ओके, ओके, ठीक है भई, अब बताओ, तो भई, यह हो गया हमारा 2, capital G, capital M, x upon r square, और यह हो जाएगा, minus 1 by r, r किसको माने थे बेटा, देखो तो, r square इसको माने थे, तो r क्या हो जाएगा? रूट लग जाएगा, आया कि नी समझ में, r square इसको माने थे, तो r बराबर क्या हो जाएगा? रूट हो जाएगा, ठीक, तो इसके बदले, y square plus x square, limit कहां से रखे थे बटा, 0 से, capital R तक, किसके बदले है, r, r किसके बदले है, y के बदले, तो जहाँ-जहाँ y दिखेगा, वहाँ पर एक बार capital R, और एक बार 0, कर दूँ, 2 capital G, capital M, x upon r square, एक बार, minus 1 upon y के बदले, r, r square plus x square, फिर minus, minus, क्या हो जाएगा, बटा प्लस, formulae बाला minus, lower limit लगाने के लिए minus करते थे न, minus minus plus हो जाएगा न, सही कर रहाँ न, मैं, अब अब की बार, y की बदले, 0 रखो जाएगा, तो बटा, क्या बचेगा, x square, root under x square, क्या बाहर आएगा, बटा, 1 by x, तो ये देखो, क्या बचा, 2 capital G, capital M, upon r square, ये x अंदर ले जाएगो तो बटा, इसको कटा देगा, only 1 बच जाएगा, 1 और ये minus x upon, नहीं समझा रहा है, r square plus x square, अरे बूलो बचे, अच्छे से समझा, this is the final formula for filled, due to uniform circular disk, है न, 1 minus x upon square root r square plus x square. किसका, क्या cancel करूँ? ये, जिन्दा रहने दो हमको, थोड़ा, क्या चाहती है, खड़े खड़े, suicide कर लो, ऐसा चाहती है, ये, ऐसा कौन सा math है, रहे भाई, हमने नहीं पढ़ा, तुम लोग ने पढ़ा है क्या, ऐसा, ऐसा कोई math पढ़ा था, तुम लोग ने, ये root game हो जाए, एरे गुड़िया, ऐसा कैसे होगा, ये अलग चीज़ है, ये अलग चीज़ है, है की नहीं, समझा की नहीं, ऐसी बाते नहीं करते बिटा, मुझे खराब लगता है, चल, समझ गए ना, क्या दीन आ गए, कोलू के बैल हो गए है, कोई YouTube भी देखता होगा तो हसता ही होगा, कम सकम वायरलेस होता तो थोड़ा ठीक लगता, दन ना, इधर मिटाओं, ये तो पुराना खाना, तो मेरा ये पुराना है, कर दो देखता है, तो में लगता है, तो मैं ज दोगता है, तो मैं होगा है, हुआ क्या बोलो बच्चे एक चीज दिखाऊं मैं आपको देखो इधर यह इसका इस जो हमने डिस्क माना था यह उसका रेडियस था यह x है तो square root r square plus x square यह हुआ और यह x है यहाँ जो formula आया है इसमें दोको x upon square root r square plus x square x क्या है इसका बेस है अगर इसको मैं थीटा मानूं तो यह बेस हुआ और यह hypotenious हुआ बेस अपन हाइपोटेनियस क्या होता है बच्चे इसको मैं ऐसा भी लिख सकता हूँ क्या बच्चे ए बराबर 2gm by r square 1 minus cos theta बोलो cos theta क्या हुआ बिटा यह जो इसका boundary यहाँ पर angle बनाएगा वो theta आप ऐसे भी याद रख सकते हूँ चलेगा ना आया समझ में 2gm by r square 1 minus cos theta थीटा क्या हुआ डिस्क जो उस पोजीशन पर angle बनाएगा डिस्क की boundary जो उस पोजीशन पर angle बनाएगा that is theta क्या क्या सीख गए हम बिटा रॉड की वज़े से रिंग की वज़े से और डिस्क की वज़े से ओके आगे बढ़े आगे बढ़े next heading डालो चलो फट फट करो फट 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 एक दम rocket की speed से तुम लोग nfs खेले ओ nfs कौन-कौन खेले लड़के लोग ज़रूर खेले ओ लड़कियों में कोई नहीं तुम लोग भी खेले तुम भी खेली है अरे वाग है जब अरे उधर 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 है है ना तो उसमें वह होता है क्या नाइट्रोजन बुस्टर तो जब मैं फास्ट बोलू तो उसमें नाइट्रोजन बुस्टर डाल देने पैन में ऐसे लिखाएगा चलो डन आगे बढ़ू ग्रेविटेशनल फिल्ड डू टू नेक्स्ट ग्रेविटेशनल फिल्ड डू टू विवगा यूनिफोर्ण फिल्ड यूनिफोर्म हॉलो स्फियर् कि ग्रेविटेशनल फिल्ड डू टू यूनिफोर्म हॉलो स्फियर् तो इस बार अपने को क्या लेना है बिटा हॉलो स्फेर लेना है समझते हो ना हॉलो स्फेर हॉलो स्फेर मतलब मानलोग फुटबॉल अंदर में क्या भरा है हावा भरा है अंदर में क्या भरा है हावा भरा है अंदर खाली है ठीक है तो बताओ यहाँ पर जो मास्ट बोलो है ना समझ आया क्योंकि अंदर तो खाली है ग्रेविटेश्चनल फील्ड टू यूनिफॉर्म यूनिफॉर्म फॉल्व स्फेर ओके ऐसा रहा तो क्या करेंगे तो माल लो बच्चे इसका टोटल मास कैपिटल एम मास का डिस्टिविशन सिगमा समझ गए ना ठीक है तो इसका ये समझ लो सेंटर हो गया है ना और इसका रेडियस हमने ले लिया कैपिटल आर अब यहाँ पर क्या है बच्चे अगर कही पर मुझे फिल्ड निकालना है तो उनको मैं तीन कैटेगरी में बाट सकता हूँ एक आउट साइड दी स्फेर एक अन दी सर्फेस आप दी स्फेर एक इन साइड आप दी स्फेर ऐसे तीन कैटेगरी मैं बना सकता हूँ समझा क्या, तो case 1, outside the sphere, outside the sphere, मतलब कोई position सपोज यहां हो, तो यह क्या हो गया हमारा, small r हो गया, तो इस case पे आपको क्या दिख रहा है, r जो है वो greater than capital R, small r का मतलब, small r का मतलब, distance of the position, तो अभी, चुकि वो outside में है, तो यह, उसकी radius से क्या होगा, बड़ा होगा, capital R क्या होगा, radius of the sphere, अच्छे से समझा, तो इसमें proof करने की ज़रत नहीं है, इसका direct result आपको याद रखना है, तो चलो, याद रखना है आपको, कि जब भी बेटा, uniform body होगा, ध् sum है, हमेशा, always, जब आपका, जो body है, वो uniformly distributed है, और symmetrical है, कैसा है, symmetric है, symmetric है ना, निख रहा है आपको, है ना, uniform and symmetric हो, और उसके कारण, field आपको outside किसी point पे निकालना हो, ओके, तो आप क्या कर सकते हो, उसका जो center of mass होता है, center of mass हम पढ़ चुके है, center of mass पढ़े हैं हम लोग, तो उसका जो center of mass होता है, वहाँ पर आप क्या कर सकते हो, उस body के total mass को रख सकते हो, वैसे भी center of mass का definition क्या होता है, वो point जहां पर आप total mass को एक point पे रख सकते हो, ठीके, तो बताओ याद करो मैंने क्या बोला था जितने भी symmetric body होते है उसका center of mass उसके geometrical center पर होता है यानि इस sphere का center of mass कहा होगा बिटा center पे तो मैंने क्या बोला इस total mass को कहा रख लो यहां रख लो तो जब यहां रख लोगे तो यह क्या बन गया बिटा point mass point mass की वज़े से field क्या होता है बोलो gm by r square simple तो direct निकल गया हमारा क्या capital G capital M upon r sorry r square this is the field ओके अच्छे से समझा बिटे कोई दिक्कत है इसमें second case क्या हो सकता है case 2 case 2 यह क्या हो जाएगा बच्चे at the surface of the sphere at the surface of the sphere क्या relation होगा दोनों की बीच में बिटा दोनों r के बीच में अरे बोलो same r बराबर क्या हो जाएगा बिटे capital r तो यहां रख दू मैं r बराबर capital r क्या हो जाएगा therefore इस समय जो आपका e होगा फिल्ड होगा capital g capital m upon capital r square समझा क्या कुछ दिक्कत है case 3 case 3 inside the sphere inside the sphere okay इसमें क्या हुआ बटाओ r less than capital r हो गया फिर okay अरे बोलो ना तो यहां पर याद रखना है विटा चुकि अंदर अंदर गए ना अंदर तो अंदर में कोई mass ही नहीं है है क्या अंदर में कोई mass ही नहीं है तो mass ही नहीं है तो field कहा से होगा तो वहाँ पर field क्या होता है 0 inside क्या रहता है field 0 रहता है यह बराबर समझ गए क्या अच्छे से समझा तो यह हो गया तुम्हारा किसके वज़े से hollow sphere की वज़े से लिख डाला आपने जल्दी करो फटा फट करो derivation आपको समझ आए ना आए याद हो ना हो मुझे परक नहीं पढ़ता बट जो result सारे आए है वो मैं कभी भी पूछ हो तो आपको बताना पड़ेगा है ना आगे बढ़ जाओ heading डालना वेटा graph between graph between electric field graph between sorry gravitational field graph between actually क्या होता है ये जितनी चीजें आप अभी पढ़ रहे हो न same to same class 12 में electric field में पढ़ेंगे एकदम डिटो सिर्फ नाम बदल जाएगा क्या gravitational field की जगा electrostatic field हो जाएगा mass की जगे charge हो जाएगा समझ गए क्या डिटो वही सारी चीजें पढ़ेंगे है ना तो इसलिए बार बार मुँ में आ जाता है उसी तरीके से फिर जिटो आप magnetic field में पढ़ोगे एक बार सही से पढ़ोगे तीन जगा फाइदा मिलेगा आज सही से नहीं पढ़ोगे तो वहाँ भी रोगे फिर रोगे दुबारा रोगे उससे अच्छा साथ में सही से पढ़ोगे है की नहीं फिजिक्स में ये फाइदा है एक बार आप track पकड़े ठीक है एक बार आप track पकड़ोगे तो आपको फिर पूरे दो साल मज़ा ही मज़ा है और एक बार छोड़े एक बार डिरेल हुए ना फिर तो गए समझ गए क्या बताओ मैं क्या हेडिंग डालवाया आपसे ग्रेविटेशनल फिल्ड द्यू टू द्यू टू हॉलो स्फेर एंड डिस्टेंस फॉम इट्स सेंटर एंड डिस्टेंस फॉम इट्स सेंटर तो देखो तो बिटा अगर मैं यहां पर ग्राफ ड्रॉ करूँ ए और आर के बीच में फिल्ड और डिस्टेंस के बीच में ड्रॉ कर रहा हूँ तो क्या देखा आपने सेंटर तक सेंटर से लेकर के सर्फेस तक फिल्ड क्या है जीरो है वहां तक फिल्ड ही नहीं है कहां आर बर आर बर आर तक वहां तक फिल्ड नहीं है और जैसे ही surface आया वहां पर फिल्ड कितना होगा है बिटा यहां पर फिल्ड है ना gm by r square और उसके बाद फिर क्या होगा उसके बाद यह वाला बोलो आ रहा है समझ में तो धीरे दीरे यह क्या होगा जैसे जैसे दूर जाओगे यह बढ़ेगा यह आ रहा है समझ में तो कैसा हो जाएगा यह graph यह इस तरीके से हो जाएगा फिर infinity पे चले जाओगा तो r infinity रहेगा तो e क्या हो जाएगा जीरो तो ऐसा बहुत दूर जाकर के क्या हो जाएगा 0 हो जाएगा दिस इस दिग्राफ बट्विन ग्रेविटेशनल फिल्ड एंड आर सेम इकदम डिट्टो यही सारी चीज़े पढ़ेंगे वहां पर वहां पर भी इसी तरीके से इस फेर होगा बट उसमें क्या रहेगा मास की जगह मास तो रहेगा ही चार्ज रहेगा उसमें हमको चार्ज डिरेक्ट आपको क्या बोलेगा चार्ज ग्राफ देँगे और आप क्वेशन कैसे पूथा जाएगा बुता डिरेक्ट चार ग्राफ देँगे बोलेंगे कि यह बताओ उना का graph कौन सा है तो जो ऐसा दिखाई देगा उसको टिक कर देना है आपको simple बहुत आसान है okay graph is important समझ गे बात को आगे बढ़ जाओ मैं साब़ाज शाब़ाज चलो जल्दी करो एक last topic okay चलो last topic gravitational field due to uniform solid sphere uniform solid sphere बस छोटा सा change करना है आपको इस बार solid sphere करेंगे uniform solid sphere solid sphere इसमें क्या है पूरे में मास है है ना इसमें क्या है पूरे में मास है बताओ तो sigma क्या है कौन सा रहेगा रो समझ गे बटे क्या हो जाएगा यहाँ पर रो हो जाएगा तो यहाँ पर भी यह तीन केसे संभव है यहाँ पर भी क्या है तीन केसे संभव है outside sphere and inside पहले मैं बात करूंगा इसके लिए मैंने क्या बोला always अगर आपका symmetric body है uniform mass distribution है तो आप outside point के लिए इसको क्या मान सकते हो center of mass पर concentrated मान सकते हो तो इस पूरे mass को हम यहाँ ले ले तो यहाँ point mass बन जाएगा point mass की वज़े से क्या होता है बिटा gm by r square तो gm by r square यह same to same रहेगा कुछ दिक्कत है surface पे जाएंगे बिटा small r किसके बराबर हो जाएगा capital r के तो यह भी same to same रहेगा तीसरा जो है inside वो बदलेगा क्योंकि inside में mass है अब ऐसा नहीं कि inside में mass नहीं है है ना बिटा बोलो आ रहा है समझ में अच्छे से समझा तो इसमें क्या करते है बिटा अपन जैसे कि मालो यहां पर हमने कोई point choose किया है इस जगे पर इसको हमने क्या बोला आर ओके रियान से समझो तो यहां पर एक ऐसा हमने गोला काट लिया ठीक है ऐसा गोला हमने काट लिया इसका radius कितना है बटा small r नहीं तो अब मैं ऐसा इस point पर मुझे निकालना है field तो मैं इसको दो गोला मान सकता हूं क्या एक यह वाला गोला hollow यह वाला गोला यह जो छूट गया और एक अंदर वाला गोला नहीं समझा यह दो गोला हुआ कि नहीं हुआ गोला मतलब sphere ठीक है यह अंदर वाला गोला और यह बाहर वाला गोला बाहर वाला गो तो अभी अभी हमने सीखा ना अंदर में क्या होता है फिल्ड जीरो होता है तो इसके कारण यहां पर फिल्ड नहीं होगा अरे बोलो और जो यह अंदर वाला गोला है उसके लिए यह कौन सा हुआ सर्फेस समझा के नहीं अंदर वाले गोले के लिए क्या हुआ वो सर्फेस और सर्फेस पर कितना होता है जी कैपिटल एम बाई आर स्क्वेर समझ रहे हो तो क्या हो जागा फिल्ड बीटा है जी कैपिटल एम बाई आर स्क्वेर लेकिन इसका आर कितना है small r है तो small r square होगा और ये capital M किसका mass वो तो total का mass है हमको क्या लेना पड़ेगा इसका mass ना तो इसका mass निकालना पड़ेगा हमको मालो m dash निकाल सकते हैं क्या हम इसका mass इसका mass कितना होगा बटा बताओ rho into volume rho into volume rho कितना total mass upon total volume total mass हमने capital M लिया थे टोटल वोल्यूम बोलो 4 by 3 pi r cube यूज पढ़ता है कि नहीं पढ़ता है ठीक है तो इसलिए मैंने formula आपको याद कराई थे ठीक है वोल्यूम कितना होता है इस्पेर का 4 by 3 pi r cube रो आ गया हमको किसका चाहिए इसका मास थी है इसके वोल्यूम से multiply करना पड़ेगा करना पड़ेगा तो इन्टू क्या कर दूँगा इसका वोल्यूम कितना जल्दी बोलो 4 by 3 pi small r cube 4 by 3 pi 4 by 3 pi संप्ला हो गया मास कितना बचा m small r cube by capital r cube नहीं न समझा बिटा capital m small r cube by capital r cube अरे बोलो समझा की नहीं समझा तो यह small r square और यह कट गया बिटा क्या बिटा ची capital m small r upon r cube this is the field inside the solid sphere नहीं समझा अच्छे से समझा ओके फट आफट जल्दी जल्दी करो जल्दी करो e and r due to solid sphere graph between e and small r due to solid sphere बता ओ तो कैसा graph होगा बबा जल्दी बोलो सोचो कैसा graph होगा e तो अंदर वाला कौन सा है यह है यहाँ पर देखो तो e और r के बीच में कैसा relation है है ना यह सारी चीजे constant है capital G constant total mass constant radius constant क्या हो रहा है small r कहा है distance from the center center पर कितना होगा center पर r कितना 0 तो center पर filled कितना 0 तो यहाँ पर 0 उसके बाद directly बढ़ेगा कहां तक बढ़ेगा radius तक तो radius तक क्या रहेगा बटा डिरेक्ली proportional straight line है ना बटे यहाँ पर कितना हो जाएगा capital G capital M by r square और उसके बाद क्या होगा वो वाला वो देखो r बढ़ेगे तो वो क्या होगा घटेगा तो यह ऐसा नहीं ना समझा बुलो आया क्या समझ में तो इसमें जो फिल्ट का variation होगा वो इस तरीके का होगा पहले straight फिर इसा घटने वाला ओकी बच्चों तो आज की शभा यहीं शमआपत होती है लेकिन ना हो पाए तो ऐसा नहीं मन्द रोटा नहीं करना है तीक है यह बहुत बार आएंगे और जब यह बार-बार रिपिट होंगे तो एक ताइम पर आपको तो याद आही जाएगा समझ भी आने लगे गई पर रिजन्ट इंपोर्टेंट है रिजन्ट जरूर याद रहना चाहिए ठीक है रिजन्ट याद करना तो कुछ आप काम नहीं है वो तो करी सकते हो आप ओके तो कल मैं जब आप से पूछू तो आप आंसर करोगे ओके ठीक है मैं जब आप पोच्छिर मना जाखाए ठीक है थाखिओ याद करोगे रिजन्ट रिजन्ट इस तो कुछ से अगरे करोगे ठीक है यादू आपयां। कर दोता है पारे भी नॉडर बातर जीम क्यों बातर प्रिंदारी नॉर्काइब मोटर Σisuचा क सुप्रेश चॉडियर झाल प्राम सुप nylon। कि तो भीजरव मोटरम है, प्रीक क्यों उनके बातर है से भीजर से रहानी लॉड़ मोटर चीजर कुप ठनाऀे हैं झाल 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 झाल